नमस्कार। पूर्वांचल में
नमस्कार नमस्कार।
हमारे साथ में इस समय महेंद्र राजभर जी हैं, प्रेसिडेंट हैं सम्मान स्वाभिमान पार्टी के। राजभर वर्सेस राजभर लिखा देख रहे होंगे आप। राजभर जी के साथ थे कभी op rajbhar जी के साथ में, लेकिन इन्होंने अपनी अलग पार्टी बना ली और नरेंद्र मोदी जी पीएम ने पीएम नरेंद्र मोदी जी ने इनको कटप्पा की संज्ञा भी दी थी। और इस समय राजभर वोटों के लिए पूर्वांचल में अलग अलग लुभावने वादे, लुभावनी चीजें की जा रही हैं। महेंद्र राजभर जी हैं। राजभर जी, महेंद्र जी क्या कर रहे हैं आजकल आप?
आ, आज के डेट में जो चुनावी अधिसूचना जारी हुई है,
हम्म
चुनाव को देखते हुए हम सम्मान स्वाभिमान पार्टी के समस्त नेता अपने संगठन और संगठन के लोगों को और संगठन के पदाधिकारियों को बैठक बुला करके उन्हें धार देने का काम किया इस समय जा रहा है।
हम्म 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 ये पार्टी अलग बनानी क्यों पड़ी? राजभर वोट जो है या राजभर जो समुदाय है पूरा के पूरा, उनके भले के लिए एक भी तो रहा जा सकता था। आप लोग एक क्यों नहीं हुए, अलग क्यों हो गए?
नहीं नहीं, अलग होने के पीछे कारण है ना, ये बात ये बात पूर्व की पार्टी के पूर्व के नेता से भी आप लोगों को पूछना चाहिए।
हम्म हम्म
जब दो हज़ार बाईस में Samajwadi Party से गठबंधन हुआ था तो हम सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के लोग मजबूती से सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के साथ साढ़े उन्नीस बरिस तक हम लोगों ने कंधा मिला करके काम किया और सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के साथ कंधा इस नाते हम लोगों ने मिलाया था, पूरा समाज ने मिलाया कि सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी को हम लोग ताकत देंगे।
हम्म हम्म हम्म
सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी ताकत में खड़ा जब होगी तो समाज के तमाम नौजवान मौका पाएंगे, मौका पा करके चुनाव लड़ करके उत्तर प्रदेश के सदन तक जा करके समाज की आवाज उत्तर प्रदेश के सदन में बनेंगे लोग और समाज की वकालत करके समाज के बेटी और बेटा को लोग हिस्सा दिलाने के लिए काम करेंगे।
हम्म हम्म
तो इस बात को लेकर के सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के साथ थे।
हम्म
लेकिन बाईस में जब इन्होंने Samajwadi Party से गठबंधन किया, गठबंधन में जब Samajwadi Party ने इनको सत्रह सीट दिया तो सत्रह सीट में बाप बेटा चुनाव लड़े।
हम्म हम्म हम्म।
और बाप बेटा के अलावा एक भी कार्यकर्ता को इन्होंने चुनाव नहीं लड़ाया। और नहीं तो जो उनका बेटा राष्ट्रीय प्रवक्ता है उसने मजबूती से आप लोगों के चैनल पर आकर के कहा कि हमारी पार्टी और हमारे पार्टी के सिंबल तले भिखमंगा को हमने चुनाव लड़ाया।
हम्म। हम्म।
देखे होंगे, वीडियो निकाल करके देखेंगे तो वो लोग भिखमंगा को टिकट देते हैं।
हम्म। हम्म।
क्या हम लोगों का यही कसूर था कि भारतीय समाज पार्टी को मजबूत करेंगे तो मजबूत करने के बाद गठबंधन होगा, गठबंधन में सीट मिलेगी, तो ओम प्रकाश राजभर अपने और अपने बेटा को लड़ा करके बाकी कार्यकर्ताओं को ठेंगा दिखाने का काम करेंगे।
हम्म।
और बाकी कार्यकर्ताओं को जब उन्होंने ठेंगा दिखाया तो ये बताइए तब अलगौजी होगा कि नहीं होगा?
अभी तो उनको हम्म।
आप बताइए, ये बात आपको, आप लोगों को उनसे पूछना चाहिए ना।
हम्म। हम्म। अभी तो घोसी की टिकट भी, घोसी की टिकट देखी होगी आपने,
ये रहा, हाँ दिए हैं अपने बेटा को, डॉक्टर अरविंद कुमार राजभर को उन्होंने लोकसभा घोसी से प्रत्याशी बनाया है।
किसको मिली? हम्म। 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 तो इससे तो राजभर समाज में का भला हो रहा है या फिर आपको कुछ और लग रहा है इसमें?
हाँ, राजभर समाज के बारे में, राजभर समाज का भला होना होता तो दस महीना से एन डी ए गठबंधन में ये रह करके केवल मंत्रिमंडल में जाने के लिए व्याकुल भारत थे और पद पाने के लिए व्याकुल भारत थे।
इससे राजभर समाज का भला हो रहा है? हम्म। हम्म।
अगर समाज, जो बात आप कहे हैं कि राजभर समाज का क्या भला होगा, राजभर समाज का भला अगर इनके जेहन में होता, दिमाग में होता, तो पहले बाबा जी एन डी ए गठबंधन में जब इनको लिए तो बाबा जी से ये सवाल इनको करना चाहिए कि समाज हमारा बहुत कमजोर है, अपने बूते धरती पर हमारा समाज संघर्ष करके जीने का काम करता है।
हम्म। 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 हम्म।
पहले बाबा आप सत्ता से समाज के लोगों को हक हिस्सा दे दीजिए, समाज के नौजवानों को एस सी एस टी में जोड़ जुड़वा दीजिए, और इसके बाद तब हमको दीजिएगा।
हम्म। हम्म। अभी अभी आपका गठबंधन किसके साथ में है? अकेले लड़ रहे हैं?
है
आपका गठबंधन किसी के साथ में है अभी?
आवाज
आप अकेले लड़ रहे हैं या आपका गठबंधन किसी के साथ?
पहुंच रही है मेरी?
जी जी, आपकी आवाज आ रही है। आपका गठबंधन किसके साथ में है अभी?
के साथ है, माननीय Akhilesh Yadav के साथ है, इंडिया गठबंधन में है।
अच्छा, कितनी
हम Samajwadi Party के साथ, माननीय Akhilesh Yadav जी के साथ।
आपको कितनी सीट मिली है?
सीट तो हमको नहीं मिला है लोकसभा में, लेकिन लोकसभा के बाद जो उन्होंने आश्वासन हम सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी, हम सम्मान स्वाभिमान पार्टी के नेताओं को उन्होंने भरोसा दिलाया है, उस भरोसा के तहत हम सम्मान स्वाभिमान पार्टी के लोग इस चौबीस के चुनाव में पूरी फौज और दल बल के साथ हम लोग Samajwadi Party माननीय Akhilesh Yadav इंडिया गठबंधन के साथ हैं।
हम्म हम्म क्या भरोसा दिया है आपको वैसे उन्होंने?
जो उन्होंने भरोसा दिया है
हम्म
उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में जो बड़ी जनसभा उनकी होगी, बड़ी जनसभाओं से हमारे लोगों को वो यकीन दिलाने के लिए, विश्वास और भरोसा दिलाने के लिए बड़े मंचों से ऐलान करने का काम करेंगे।
हम्म हम्म तो राजभर जी भी तो यही कर रहे हैं।
और राजभर जी जो कर रहे हैं ये तो हम ही आपको नहीं, पूरे देश के लोगों को पता है कि जहां इनका पर्ता बैठेगा वहां ये चले जाएंगे।
हम्म
इनका कार्यकर्ता और समाज से लेना लादना नहीं है। समाज से लेना लादना होता और कार्यकर्ता से लेना लादना होता तो कार्यकर्ता की ही बात करते।
हम्म हम्म
बाहर कार्यकर्ताओं की बात करते हैं, समाज को हक और हिस्सा दिलाने की बात करते हैं।
हम्म
आज दस महीना से एन डी ए गठबंधन में है।
हम्म
आप बताइए, आपसे मैं पूछना चाहता हूं, आपके चैनल पर जितने दर्शक आपको देख रहे हैं उनके यहां तक संदेश मैं भेजना चाहता हूं, समाज से इनको लेना लादना होता तो ये कहते कि बाबा जी हमारा समाज कमजोर है, हमारे समाज के नौजवानों को हिस्सा से जोड़ने के लिए आप एस सी एस टी में तो
हम्म हम्म दिया तो एम एल सी भी तो दिया है, एम एल सी भी दे दिया ना,
का दे दिए।
एम एल सी भी दिया।
एम एल सी तो ये जब पार्टी बनाए ना, तो पार्टी बना करके ये खुद कहा करते थे कि जब समाज बदे पपीतवा पपीता फुलनवा हो जाता है ना, तो उसमें खर्चाली ठोका जाता है, ठीक ना।
हम्म
सपा बसपा Congress बीजेपी लोडर पैदा करने का काम करती है, हम लीडर पैदा करने का काम करूंगा। आप बताइए, आप बताइए, जिसको पार्टी बना करके चलाते हुए बीस बरिस हो गया, आप बीस बरिस में बीस विश्वास पात्र नेता नहीं पैदा कर पाया, वो समाज की समाज को कहां से हक हिस्सा अधिकार दिला सकता है?
हम्म
आप जरा सोचिए इस बात को।
अगर हम देखें तो आजमगढ़ आजमगढ़
और एम एल सी की बात रहा, नहीं नहीं बात सुन लीजिए, जो आपने एक बात जो आपने एक बात कहा कि समाज को उन्होंने एम एल सी दिया है, तो सम्मान स्वाभिमान पार्टी ने जो खर्चाली ठोका है ना,
हम्म हम्म।
उसी खर्चलिया का दर्द हो रहा है, तो अब जाकर के समाज के बेटा को इन्होंने एम एल सी बनाया है। हमारी खुशी है, हमारी सहानुभूति है कि वैसा कार्यकर्ता, वैसे नौजवान को खर्चाली हम लोगों के ठोकने से इन्होंने मौका देने का काम किया है।
हम्म तो मतलब वो खुद नहीं चाहते थे, वो आपकी वजह से हुआ काम, आप बोल रहे हैं।
एकदम आप देख लीजिए, बाईस में सत्रह सीट मिला, हम खुद नहीं कहते हैं, सत्रह सीट मिला। सत्रह सीट में अगर लायक होते तो चार से लेकर के पांच राजभर के बेटा को ये चुनाव लड़ा दिए होते, लेकिन सत्रह में राजभर को एडजस्ट नहीं कर पाए और समाज का ठेका लिए है समाज के बेटी और बेटा को ये हिस्सा दिलाने के लिए। आप बताइए, ये तो खर्चाली ठोका गया है ना, तो दर्द हो रहा है, तो दर्द को कुछ रोकने के लिए ये एम एल सी का पद दिए हैं। अच्छी बात है, हम इससे खुश हैं, लेकिन एम एल सी दे करके समाज को आप अपने साथ तो खड़ा करिए। चौबीस में आपको बता रहा हूं, आपके चैनल के माध्यम से बता रहा हूं, चौबीस में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अभी आज के आठ महीना पहले इसी मऊ जनपद में घोसी विधानसभा आता है। आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूं, पूरी फौज लेकर के बाप बेटा तीनों लोग कम से कम चौदह से पंद्रह दिन वहां जाकर के लोग काम किए, जबकि इनके दल का नेता नहीं लड़ रहा था, वो भारतीय जनता पार्टी का नेता चुनाव लड़ रहा था। और इसी जनपद मऊ में आप वीडियो निकाल करके देख लीजिएगा, जब आपका छोटा भाई महेंद्र राजभर लड़ा था चुनाव, तो वीडियो निकाल करके देख लीजिएगा कि समाज के प्रति कितना समर्पित ओम प्रकाश राजभर है कि सत्रह के चुनाव में एक दिन भी इन्होंने मऊ सदर में समय नहीं दिया। कि अब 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 इससे कयास आप लगा सकते हैं कि कितना समाज के प्रति ये हमदर्द है। इनका अपना काम बनता, भाड़ में जा जनता, वो हाल ओम प्रकाश राजभर जी का है।
मैं देख रहा था कि आजमगढ़ है और मऊ, गाजीपुर, बलिया, यहाँ राजभर समाज की प्रमुखता से बहुतायत में वोट करते हैं और बहुतायत में ये अपने आ, अपनी शक्ति प्रदर्शन करते हैं। अब वहां के वोटर तो आप में और वो op rajbhar जी में कंफ्यूज आएंगे, किसको वोट दें किसको चुने, तो ये तो बिखरा हो गया।
नहीं नहीं, ऐसा कहीं कोई बात नहीं है। ओपी राजभर जो उछड़ते हैं समाज के बल पर, समाज ने इस ऊंचाई पर पहुंचाया है। ओपी राजभर का घमंड धरती पर रावण का जो घमंड था, रावण से भी बड़ा अगर किसी के पास घमंड है, घमंड में कोई चूर है, तो उस व्यक्ति का नाम ओम प्रकाश राजभर है।
हम्म हम्म हम्म
इसी चौबीस के चुनाव में, इसी चौबीस के लोकसभा के चुनाव में आप देख लीजिएगा, मैं आपके चैनल पर आकर के कह रहा हूं, आपके तमाम दर्शकों तक इस बात की जानकारी दे रहा हूं, इसी चौबीस में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा कि महेंद्र राजभर जमीनी इनके दल का कार्यकर्ता था कि कोई बाहरी कार्यकर्ता नेता था।
और आप तो लड़ नहीं रहे, कैसे दिखाएंगे आप?
आ?
आप तो स्वयं लड़ नहीं रहे हैं, तो कैसे दिखाएंगे आप पर?
हम जिस गठबंधन में हैं, हम Samajwadi Party गठबंधन में हैं, तो हमको भी हम हमको भी अपनी प्रतिष्ठा बचानी है ना, हमको भी लड़ना है ना अपने उम्मीदवार के लिए।
हम्म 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 हम्म
जो भी उम्मीदवार आवे उसके लिए महेंद्र राजभर, डॉक्टर बलिराज राजभर, मनोज राजभर, अरविंद राजभर, लल्लन राजभर, चिंतामणि राजभर, तमाम लोग कमर कसे हैं, हजारों कार्यकर्ता कमर कसे हैं।
हम्म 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 हम्म
और एक लोकसभा की बात नहीं करता हूं, कम से कम पच्चीसों लोकसभा पूर्वांचल में, पच्चीसों लोकसभा में Samajwadi Party के उम्मीदवार को, जिसको माननीय Akhilesh Yadav जी कैंडिडेट बना करके भेजेंगे, पूर्वांचल में जिसको Congress पार्टी कैंडिडेट बना करके भेजेगी, हम लोग इंडिया गठबंधन में हैं और अपनी ताकत का एहसास हम लोग इंडिया गठबंधन के नेता को कराने का काम करेंगे।
हम्म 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 हम्म।
ईमानदारी से कंधा मिला करके चौबीस को फतह करने का काम करेंगे। ये सुहेल स्वाभिमान पार्टी के कार्यकर्ताओं ने संकल्प लिया
मोदी जी ने आपको कटप्पा बोला था, तो मोदी जी से बातचीत है आपकी अभी?
है।
मोदी जी से बातचीत है?
नहीं नहीं मोदी जी का रास्ता नहीं नहीं मोदी जी का दूसरा रास्ता है। जो रास्ता मोदी जी का है कि हर साल दो करोड़ नौजवानों को रोजगार दूंगा।
हम्म हम्म
अब कितना रोजगार भारत के प्रधानमंत्री ने दिया है दस बरिस में, ये बताने की चीज नहीं है।
मैं ये जानना चाह रहा हूँ, राजभर जी के से वो होते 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 इस समय आगे का, अच्छा आपका आज आगे का डेवलपमेंट राजभर जी से किस तरह अलग है, कैसे अलग है?
आ, अरे भाई, हम कह
डेवलपमेंट का प्लान आपका अलग कैसे है?
नहीं, हम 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 तमाम कार्यकर्ता उनके यहाँ से जब हम लोगों को ये महसूस हुआ कि नहीं, सुहेल देव जी के नाम पर ये समाज को गोलिया करके केवल सौदा करने का काम करेंगे और सौदा करते आए अब तक आए हैं, तो फिर ऐसे नेता के साथ रहने से क्या मतलब है?
हम्म
वैसे नेता के साथ रह करके हमको तो लगता है कि समाज के बेटी बेटा को हक हिस्सा अधिकार नहीं मिल सकता है।
हम्म तो वो पहले सपा के साथ गठबंधन में थे तब वो ठीक थे क्या?
आ?
जब उनका गठबंधन सपा के साथ था तब वो ठीक थे?
नहीं नहीं, हमारी बात सुन लीजिए।
हम्म
सपा के साथ वो गठबंधन में थे तो हमें ठीक थे। जब सपा ने इनको सत्रह सीट गठबंधन में दे दिया तो जिसके बल पर पार्टी खड़ी हुई थी, जिस समाज के बल पर इनको ताकत मिला था, इतना ही अगर इनको दर्द था तो समाज के पांच नौजवानों को टिकट देना चाहिए था ना।
हम्म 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 हम्म
आ? आज जब नहीं टिकट देंगे
मतलब आप बोल रहे हो, आप बोल रहे हो राजभर राजभर समाज के लोगों को बढ़ाना चाहिए था, ये बोल रहे हो।
समाज के, राजभर समाज के लोगों के नहीं, राजभर समाज के लोगों के साथ साथ अदर समाज के भी लोग जो इनके साथ कंधा मिला करके चलने का काम किए, जो इनको बड़े पैमाने पर ताकत देने का काम किए, एक भी कार्यकर्ता
बाकी हम्म हम्म छह छह विधायक तो है ना अभी, छह तो हैं विधायक, टोटल छह विधायक हैं, वो मेरे ख्याल से सपा के सपा के उससे थे, निशान से।
आज अब छह विधायक नहीं, हमारी बात नहीं, हमारी बात सुनिए। जो वो बात कहते हैं कि सपा के कैंडिडेट थे, तो इनके सीट पर और इनके बेटा के सीट पर क्या सपा के पास उम्मीदवार नहीं था?
हम्म हम्म
मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्यों नहीं बतिया पूछते हैं कि आपके सीट पर और आपके बेटा के सीट पर सपा का कैंडिडेट नहीं था?
हम्म हम्म
अरे जहां आप सत्रह सीट पर लड़े थे, लड़ाए थे, सपा का वहां सिंबल नहीं था का साइकिल?
हम्म ठीक।
आज सत्रह जगहों पर आपने जो छड़ी दिया था, जो आप नहीं सुन लीजिए, नहीं सुन लीजिए,
अच्छा, लोग बोलेंगे लोग बोलेंगे आप लोग बोलेंगे आप नाराज हैं इसलिए राजभर जी से आप नाराज हो गए।
नहीं हमारी बात सुनिए, वो धोखेबाज नेता हैं, हम ऐसे थोड़े नाराज हुए हैं।
हम्म हम्म
वो समाज को धोखा देने वाला व्यक्ति है, समाज का खून चूसने वाला व्यक्ति है, समाज को गोलिया करके सौदा करने वाला व्यक्ति है।
हम्म
शोध रूप से इस बात को आपको अपने चैनल पर पूछना चाहिए कि सत्रह सीट जब आपको Akhilesh Yadav जी ने दिया था तो सत्रह सीट पर ए बी फार्म पर दस्तखत कौन किया था? माननीय अखिलेश जी किए थे कि ओम प्रकाश राजभर और उनका बेटा किया था? ये पूछना चाहिए था आपको।
हम्म ठीक, चलिए लास्ट में लास्ट में
ये तो अपना ये तो अपना पल ये तो अपना पल
लास्ट सवाल,
ये तो अपना पल हाँ जी बता मैं
दो हज़ार चौबीस में क्या स्थिति देखते हैं ओवरऑल?
अब ओम प्रकाश अब दो हज़ार चौबीस में चुनाव लोकसभा का अपने बेटा को लड़ा रहे हैं।
हम्म।
अब जनता फैसला लेगी। अब देखिए जनता का फैसला लेती है।
हम्म।
वो अपना काम कर रहे हैं अपनी फौज को लेकर के, हम लोग अपना काम कर रहे हैं अपनी फौज को लेकर के।
हम्म। ठीक, बहुत बहुत धन्यवाद।
अब जनता डिसीजन लेगी।
हाँ, हमसे बात करने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।